नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूं अमरीश शुक्ल। मित्रों 20 तारीख 20 अप्रैल से लॉकडाउन में कई चीज़ों में सहूलियत मिल सकती है, कई चीज़ों में आपको छूट मिल सकती है। क्या-क्या छूट आपको मिलेगी उस पर छोटी सी चर्चा हम लोग करेंगे। तीन जोन संभावित है बनाए जाएंगे। एक रेड जोन होगा जिसमें बहुत ज़्यादा संक्रमित लोग रहेंगे और लगातार संक्रमण की स्थिति बढ़ती रहेगी। ऑरेंज जोन ऐसा रहेगा जिसमें संक्रमित लोग तो रहेंगे लेकिन बहुत दिनों से कोई संक्रमित केस नहीं आया है। और ग्रीन जोन ऐसा है जिसमें अभी तक कोई केस नहीं है। तो क्या वहाँ पर सहूलियतें मिलेंगी? तो ऑरेंज और ग्रीन जोन के लिए सहूलियतें हो सकता है कि लागू हों। सबसे पहले है कि 20 अप्रैल से दुकानें खुल सकेंगी। ई कॉमर्स कंपनियां, किराना दुकानें, राशन की दुकानें, फल सब्जी, साफ सफाई का सामान बेचने वाली दुकानें, डेयरी, पोल्ट्री मीट, मछली, चारा बेचने वाली दुकानें। जिला प्रशासन की जिम्मेदारी होगी कि इन सभी सेवाओं की होम डिलीवरी का इंतजाम करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घरों से बाहर न निकलें। ये जरूरी सेवाएं मिलती रहेंगी। बैंक, एटीएम, कैपिटल और डेबिट मार्केट से भी निर्देशों के अनुसार काम करेगा। मनरेगा के तहत मजदूरों को मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराते हुए काम करने की इजाज़त होगी। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, सीएनजी, एलपीजी और पीएनजी की सप्लाई होगी। डाकघर, डाक सेवाएं जारी रहेंगी। IT सेवाएं भी जारी रहेंगी। क्लिनिक खुल सकेंगे। मेडिकल सेवाएं, अस्पताल, टेलीमेडिसिन सेवाएं चलती रहेंगी। डिस्पेंसरी, केमिस्ट, फार्मेसी, जन औषधि केंद्र समेत सभी तरह की दवाएं दुकानें खुली रहेंगी। मेडिकल और लैब कलेक्शन सेंटर भी खुले रहेंगे। फार्मा और मेडिकल रिसर्च लैब, कोरोना से जुड़ी रिसर्च करने वाली संस्थाएं, वेटरनरी अस्पताल, डिस्पेंसरी क्लिनिक, पैथोलॉजी लैब, टीकों और दवाओं की बिक्री, जरूरी सेवाएं देने वाले सभी अधिकृत निजी संस्थान, होम केयर, डायग्नोस्टिक ये भी खुले रहेंगे। अस्पतालों के लिए काम करने वाली सप्लाई चेन खुली रहेगी। मेडिकल ऑक्सीजन, इससे जुड़े पैकेजिंग मटेरियल, रॉ मटेरियल बनाने वाली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, एम्बुलेंस समेत मेडिकल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण होता रहेगा। सभी तरह की मेडिकल वेटरनरी सेवाएं से जुड़े लोग, साइंटिस्ट, नर्सें, paramedical staff, lab technician, midwife और एम्बुलेंस समेत अस्पताल से जुड़ी सेवाओं को करने वाले लोगों का राज्य के अंदर बाहर मूवमेंट जारी रहेगा। कुछ अन्य सेवाएं भी खुली रहेंगी जिसमें ट्रक रिपेयर के लिए हाईवे पर दुकानें, ढाबे खुलेंगे। ऐसे होटल, गेस्ट हाउस और लॉज खुले रहेंगे जिनमें लॉकडाउन के कारण लोग ठहरे हुए हैं। खेती की मशीनें और उनके स्पेयर पार्ट्स की दुकानें खुली रहेंगी। पशु शेल्टरी यानी गौशालाएं खुली रहेंगी। सामानों, कागों की आवाजाही चलती रहेगी। सभी तरह के सामानों की आवाजाही हो सकेगी। रेलवे के जरिए सामान और पार्सल भेजा जा सकेगा। विमानों का भी कार्गो मदद और लोगों को निकालने के लिए इस्तेमाल हो सकेगा। बंदरगाहों से रसोई गैस, खाद्य सामग्री और मेडिकल सप्लाई हो सकेगी। सड़क के रास्ते ज़रूरत के सामानों को ले जाने के लिए ट्रकों, गाड़ियों की आवाजाही हो सकेगी। इसमें दो ड्राइवर और एक हेल्पर को अनुमति मिलेगी। सभी केंद्रीय कार्यालय और इससे जुड़े दफ्तर खुलेंगे। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के कार्यकलाप और उनसे जुड़े ऑफिस भी खुले रहेंगे। ये सुविधाएँ तीन मई तक बंद रहेंगी। क्या क्या बंद रहेगा तीन मई तक? सभी तरह के घरेलू और विदेशी उड़ानें बंद रहेंगी, यानी ट्रेन की सभी तरह की आवाजाही बंद रहेगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में इस्तेमाल होने वाली बसें नहीं चलेंगी, मेट्रो रेल सेवाएँ बंद रहेंगी। मेडिकल वजहों को छोड़कर बाकी एक दूसरे जिलों से एक दूसरे, मतलब ये कि अंतर्राज्यीय जो मूवमेंट है वो बंद रहेगा। सभी तरह के एजुकेशन, ट्रेनिंग और कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद रहेंगे। जिन्हें इजाज़त मिली हुई है उसे छोड़कर सभी तरह के कमर्शियल और इंडस्ट्रियल गतिविधियां बंद रहेंगी। जिन्हें इजाज़त मिली हुई है उसे छोड़कर हॉस्पिटलिटी, जितनी भी हॉस्पिटल की सेवाएं हैं वो नहीं चलेंगी। Auto rickshaw, cycle rickshaw, taxi, cab सेवाएं बंद रहेंगी। सभी cinema hall, shopping mall, shopping complex, gym, sport complex, swimming pool, entertainment park, theatre, bar, auditorium, assembly hall, इनकी जैसी जगह भी नहीं खुलेंगी। आम लोगों के लिए सभी तरह के धार्मिक स्थान और इबादत की जगहें बंद रहेंगी। धार्मिक जगहों को कड़ाई से बंद रखना होगा। तो ये कुछ परिवर्तन किए जाएंगे, थोड़ी बहुत ढील दी जाएगी। यूपी में कुछ जगहों पर कंस्ट्रक्शन के छोटे-छोटे कामों को खोला जा सकता है, जो सरकारी कंस्ट्रक्शन के काम है वो भी खोले जा सकते हैं। इसी तरीके से एक ज़िले में सामान्य तौर पर आवाजाही के लिए व्यक्तिगत वाहनों का प्रयोग किया जा सकेगा, लेकिन ये गाइडलाइन अभी जारी होनी है। तो देखिए स्थितियां क्या बनती हैं, किस तरह की सहूलतें आपको दी जाती हैं। अभी की स्थिति यह है कि आपको अपने घरों में रहना है, पूरे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है और सावधान रहना है और दूसरों को भी सावधान करना है। तो इसी जानकारी के साथ लेते हैं विदा, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।